Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number eight. By what numbers should each of the following be divided to get a perfect square in each case? Also find the number whose square is the new number. तो क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या था कि हमें मल्टीप्लाई करके निकालना था perfect square, और यहाँ पर क्या करना है कि डिवाइड कर देना है जिसका पेयर नहीं बनेगा, ये तो करना होता है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो इसको हम करेंगे वन बाई वन सॉल्व। तो पहला सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो दे दिया है one sixteen thousand five hundred sixty two. तो यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे पहले, तो यहाँ पर जो फैक्टराइजेशन होगा पहले हम टू से स्टार्ट करते हैं। ओके, टू से करेंगे तो टू एट जा सिक्सटीन हो जाएगा, टू टू जा फोर एंड वन बचा सिक्सटीन हो जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन एंड टू वन जा टू। अब एट टू एट वन आ गया, और ये जो है देखिए ये थ्री से नहीं कटेगा क्योंकि आ, इसको ऐड करने पे क्या मिल रहा है, एट और टू टेन हो जाएगा, टेन एट एटीन हो जाएगा, वो नाइनटीन, नाइनटीन हो जाएगा। नाइनटीन जो है ना थ्री से कटता है ना नाइन से कटता है, इसीलिए थ्री से नाइन से नहीं जा पाएगा। तो और फोर से टू से जाएगा नहीं, एट से भी नहीं जाएगा, तो इसका मतलब कि ये सेवन से जा सकता है। तो सेवन से कैसे चेक करते हैं थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और एट टू एट वन यदि हमें चेक करना है कि सेवन से जाएगा कि नहीं जाएगा, तो इस वन में हमें टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो टू वन टू मिल जाएगा। टू यहाँ पे माइनस कर लेंगे, माइनस करेंगे तो मिलेगा हमें एट हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। फिर यहाँ पे इस सिक्स में फिर से टू से मल्टीप्लाई कर लीजिए, सिक्स टू जा क्या हो जाएगा, सॉरी सिक्स टू जा हो जाएगा ट्वेल्व, सिक्स टू जा हो जाएगा ट्वेल्व, और ट्वेल्व को माइनस कर लेंगे इस एटी टू में से, मिलेगा जीरो और एट वन जा सेवन। देखिए सेवेंटी मिल गया ना। सेवेंटी क्या है, सेवेंटी जो है सेवन का मल्टीपल है, देयरफॉर हम कह सकते हैं कि ये जो नंबर है वह सेवन से एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगा। चलिए हम सेवन से डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पर जब सेवन से ले जाएंगे तो सेवन जा सेवन और एक बचेगा ट्वेल्व हो जाएगा, सेवन जा सेवन और फाइव हो जाएगा फिफ्टी एट, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स एंड टू बचा ट्वेंटी वन हो गया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। अब यहाँ पर सेवन से फिर से जाएगा, सेवन वन जा सेवन, फोर्टी एट हो गया, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू होता है, फोर्टी टू होता है, सिक्सटी थ्री हो जाएगा एंड सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री। अब ये जो है वन सिक्सटी नाइन जो है थर्टीन का स्क्वायर होता है। सो हमें मिल गया क्या, one sixteen thousand five hundred sixty two जो है बराबर हो गया हमारा two into seven into seven into thirteen into thirteen के। अब यहाँ पर हमें करना क्या है, देखिए बोला है कि by what number should each of the following be divided, किस नंबर से इसको डिवाइड कर दें कि हमें perfect square मिल जाए। तो ये नंबर जो है perfect square नहीं है, क्योंकि यहाँ देखिए पेयर नहीं बन पा रहा, सेवन का पेयर बन गया, थर्टीन का पेयर बन गया, लेकिन टू का पेयर नहीं बन पा रहा है। तो इसको perfect square बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, या तो टू को हटा दीजिए, तो टू को हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, और टू से डिवाइड करना पड़ेगा। तो वही यहाँ बोला है कि by what number should this number be divided, तो हमें टू से डिवाइड करना पड़ेगा। तो clearly one six five six two must be divided, must be divided by two to get a perfect square number, perfect square number. इसका मतलब कि यहाँ पर हमारा टू जो है एक आंसर हो जाएगा। अब दूसरा आंसर निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, मतलब दूसरा क्या निकालना है, आल्सो यहाँ बोला है ना find the number whose square is the new number, मतलब जो नया नंबर बनेगा टू से डिवाइड करने के बाद जो मिलेगा वह किस नंबर का स्क्वायर होगा वो भी फाइंड करना है। तो हम यहाँ पर अब डिवाइड कर देंगे, तो ऑन डिवाइडिंग हमें मिलेगा one six five six two divide by two, divide करेंगे टू से तो इधर भी करना पड़ेगा। इसका मतलब कि two into seven into seven into thirteen into thirteen में डिवाइड करना पड़ेगा टू से। ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे टू से कैंसिल होगा तो एक्चुअली यही आएगा, ये वाला नंबर एट टू एट वन। तो यही होगा आपका new number eight two eight one, this is new number. और ये जो है इन सभी का मल्टीपल है, मतलब कि सेवन इंटू थर्टीन का होल स्क्वायर हो जाएगा। इसका मतलब कि थर्टीन सेवन कितना होता है, थर्टीन सेवन जो होता है नाइन्टी वन, नाइन्टी वन का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। मीन्स यहाँ पर जो न्यू नंबर बना हुआ है वह नाइन्टी वन का स्क्वायर है, means ninety one is another answer. तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि hence, hence the new number, hence the new number is, is the, is the square of, square of ninety one. This is your answer. ये भी आंसर है और ये टू जो है ये भी आंसर है। तो ऐसे ही हम करेंगे सबका। चलिए सॉल्व करते हैं नेक्स्ट, इरेज कर लेते हैं। आपको यदि नोट करना है तो आप वीडियो को पॉज करके वहां पर नोट कर सकते हैं।
ओके, अब हम करते हैं सेकेंड। हमारे पास है 3698। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, इसका पहले करेंगे 2 से, क्योंकि यहाँ पर 8 है, इवन नंबर है तो 2 से कटेगा। टू वन जा टू, एक बचा 16 हो गया, एंड टू एट जा सिक्सटीन, एंड टू फोर जा एट, और वन बचा एटीन हो गया, टू नाइन जा एटीन, वन एट फोर नाइन। देखिए 1849 एक यूनिक नंबर है, ये मतलब ऐसा नंबर है जो एक प्राइम नंबर का स्क्वायर है, और वो जो प्राइम नंबर है ना वो एक्चुअली 43 है। 43 का जब स्क्वायर करेंगे तो 1849 आएगा, और 43 से इसका मतलब कि इस केस में आप मतलब कि बहुत ज़्यादा असहाय महसूस करेंगे, मतलब एक्चुअली आप सॉल्व कर ही नहीं पाएंगे इस क्वेश्चन को यदि आपको ये पता नहीं है कि ये जो नंबर है वह किस प्राइम नंबर का स्क्वायर है, क्योंकि 43 का स्क्वायर दे दिया है तो यहाँ पर आप कभी यहाँ तक पहुँचेंगे ही नहीं। यदि बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई करते करते बहुत टाइम लग जाएगा तब जाकर पहुँचेंगे 43 का स्क्वायर मीन्स इतना आएगा, तब जाकर 43 यहाँ पर लिखेंगे आप, फिर दोबारा 43 से करेंगे तब जाकर मिलेगा 1। कहने का मतलब इसका फैक्टराइजेशन जो है थोड़ा बहुत ज़्यादा कठिन है, ठीक है। सो हमें मिल गया है 3698। यदि ऐसा क्वेश्चन मिलता है जिसका यदि आप 11 तक चेक करिएगा या फिर 20 या 30 तक चेक करिएगा, 30 के बाद यदि आपको नहीं मिलता है ना कोई नंबर जिससे ये कट जाए, तो उसके आगे चेक करना बिल्कुल ही मूर्खता है, मत करिएगा। चलिए हमारा आ गया ये 1698 को हम लिख सकते हैं इस तरीके से two into forty three multiplied by forty three. तो इसमें जो है बताइए किस नंबर को किस नंबर से डिवाइड करेंगे तो ये नंबर perfect square बन जाएगा। बस 2 से हम डिवाइड करेंगे तो ये नंबर जो है perfect square बन जाएगा, है कि नहीं। तो 2 हमारा क्या है, पहला आंसर है। यदि हम आप 2 से डिवाइड कर देंगे तो क्या बनेगा, देखिए 2 से कट जाएगा तो 43 का स्क्वायर बनेगा, यहाँ से 2 से कटेगा तो क्या मिलेगा, ये मिल जाएगा आपका ये वाला नंबर 1849, 1849। और 1849 क्या है, ये जो है 43 का स्क्वायर है। इसका मतलब कि 43 आपका आंसर हो गया, मीन्स द न्यू नंबर, जो नया नंबर बना हुआ है, hence the new number is the square of square of 43, 43 का स्क्वायर है, ठीक है। तो 43 आपका क्या हो गया, एक आंसर हो गया, और आपका 2 भी एक आंसर है क्योंकि आप 2 को डिवाइड कर रहे हैं यहाँ पर, तो आपका सेकंड केस सॉल्व हो चुका है। अब चलते हैं next question, question number third, और वो है क्या 5103, 5103। यहाँ पर किससे ले जाएंगे पहले, तो सबको ऐड करिए, देखिए मिल रहा है 5 1 हो गया 6, 6 और 3 9 हो गया, इसका मतलब कि 9 से चला जाएगा।
नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, सिक्स बचा सिक्सटी वन हो, सिक्सटी हो गया, और नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर होगा, फिफ्टी फोर होगा तो सिक्स सिक्सटी थ्री हो गया, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री हो जाएगा। अब यहाँ से फिर से चला जाएगा नाइन से, क्योंकि यहाँ ऐड करने पर एटीन आएगा तो नाइन चला जाएगा तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर होता है, टू हो जाएगा ट्वेंटी सेवन और नाइन सेवन नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। अब यहाँ सिक्सटी थ्री बचा है तो नाइन सेवन जा क्या होता है, सिक्सटी थ्री होता है, सेवन सेवन मीन्स यहाँ पर अब जो है ये फैक्टराइज हो गया, सो मिल गया हमें फाइव वन जीरो थ्री के जो प्राइम फैक्टर से मिल जाएंगे हमें थ्री इंटू थ्री। देखिए इस नाइन को लिखेंगे हम थ्री इंटू थ्री इंटू इस नाइन को अब लिख देंगे हम थ्री इंटू थ्री, मीन्स सबको फैक्टराइज करके लिख देंगे। यहाँ मिल जाएगा इंटू और ये सेवन मिल जाएगा। देखिए यहाँ पेयर तो बन रहा है सबका, लेकिन सेवन का नहीं बन रहा। इसका मतलब कि seven is the number by which this number must be divided to get a perfect number. Okay, तो इसका मतलब कि सेवन ये आपका पहला आंसर हो गया हमारा, ठीक है। और दूसरा आंसर निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, सेवन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो dividing by seven we get, dividing by seven in above we get क्या मिलेगा, देखिए फाइव वन जीरो थ्री में हम सेवन से डिवाइड करेंगे और इधर सेवन से डिवाइड करेंगे तो एट सेवन कट जाएगा और फाइनली हमें three into three into three का स्क्वायर मिल जाएगा, क्योंकि इसका हम पेयर में से एक एक निकाल लेंगे, स्क्वायर कर लेंगे। और यहाँ कटेगा तो क्या मिलेगा, सेवन से कटेगा तो हमें क्या मिलेगा, ये हो जाएगा आपका सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और टू ट्वेंटी हो गया, सेवन टू जा फोर्टीन एंड सिक्स बचा सिक्सटी थ्री हो गया एंड सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, और ये मिल जाएगा थ्री थ्री जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, मीन्स ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर है ये नंबर, जो नया नंबर ये मिला है, और ये जो है ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि hence, hence the new number, new number is, is the square of twenty seven, और ये भी आपका क्या है, एक आंसर है। ओके, चलिए अब सॉल्व करते हैं question next and last one five seven five. इसको इरेज कर लेते हैं। यदि आपको नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। ओके, अब करते हैं फोर्थ वन। यहाँ पर है वन फाइव सेवन फाइव, तो यहाँ पर ये जाएगा फाइव से, बिल्कुल दिख रहा है, बिल्कुल फाइव थ्री फाइव फिफ्टीन हो जाएगा, और फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स या थर्टी, फाइव सिक्स या थर्टी और ये फिफ्टीन हो गया, फाइव थ्री या फिफ्टीन। अब यहाँ से नाइन चला जाएगा, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, सेवन या सेवन, मीन्स यहाँ पे मिल गया हमें वन फाइव सेवन फाइव का फैक्टराइजेशन। और मिला है क्या, यह पहले नाइन का लिखते हैं, नाइन का लिखेंगे तो मिलेगा थ्री इंटू थ्री इंटू ये दोनों फाइव लिख लीजिए, फाइव इंटू फाइव इंटू ये सेवन है। अब इसमें बताइए पेयर बन रहा है यहाँ पर थ्री थ्री का फाइव फाइव का, तो सेवन बस छूटा हुआ है यही वाला। तो मतलब कि इसको perfect square बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें सेवन से डिवाइड करना पड़ेगा। जब सेवन से डिवाइड करेंगे तब जाकर के ये बनेगा perfect square. तो मतलब कि सेवन यहाँ पर एक आंसर हो गया। और जब डिवाइड करने के बाद मतलब कि वन फाइव सेवन फाइव को जब हम सेवन से डिवाइड करेंगे तो ये मिलेगा थ्री इंटू फाइव का स्क्वायर, और जब मल्टीप्लाई इसको डिवाइड करेंगे तो मिलेगा टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो ये होगा न्यू नंबर जो कि perfect square होगा, और ये जो है फिफ्टीन का स्क्वायर है। तो न्यू नंबर इज यहाँ पर एक जो है फिफ्टीन का स्क्वायर बन रहा है, तो ये आपका दूसरा आंसर है। तो सेवन और फिफ्टीन ये आपका आंसर है फोर्थ पार्ट का, क्वेश्चन नंबर एट का। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें कैसे सॉल्व करेंगे, और सारे क्वेश्चंस इसमें यूनिक हैं। Thank you so much for watching, bye.